हेलो दोस्तों, आपका हमारे चैनल में स्वागत है। वीडियो देखकर आप समझ ही गए होंगे कि आज हम किस चीज़ का वीडियो लेकर आए हैं आपके लिए। हम लेकर आए हैं आपके लिए कच्ची कैरी की आइस्क्रीम का वीडियो। बहुत ही स्वादिष्ट आइस्क्रीम बन करके ये तैयार हुई है। आपने आइस्क्रीम तो बहुत खाई होंगी, पर एक बार कच्ची कैरी की आइस्क्रीम खा करके देखिए, यकीन मानिए आप इसका स्वाद कभी भुला नहीं पाएंगे। बहुत ही स्वादिष्ट आइस्क्रीम बन करके ये तैयार हुई है। तो चलिए बनाते हैं कच्ची कैरी की आइस्क्रीम। यहाँ पर हमने कच्ची कैरी ले ली है, इनको हमने धो करके अच्छे से पोंछ लिया है। यहाँ पर ये छोटी कैरी है तो हमने यहाँ पर तीन से चार कैरी का यूज़ किया है। इस तरह से छील करके इसको हमने छोटे टुकड़ों में काट लिया है। अब इसको हमें एक मिक्सर जार में डाल करके फाइन पेस्ट तैयार करना है। तो इस तरह से कच्ची कैरी डाल देंगे और साथ में ऐड करेंगे आधा कप पानी और इसका बारीक पेस्ट बना करके इस तरह से हम तैयार कर लेंगे। ये देखिए, इस तरह से हम फाइन पेस्ट बनाएंगे। इस तरह से हम एक स्टील का भारी बर्तन लेंगे, क्योंकि कैरी खट्टी है तो इसलिए हमने स्टील का बर्तन यूज़ किया है। अब इसमें डालेंगे हम एक लीटर पानी। तो यहाँ पर पहले हम आधा लीटर पानी डालेंगे और उसके बाद आधा लीटर पानी ऐड करेंगे। तीन कैरी में हमने यहाँ पर एक लीटर पानी यूज़ किया है और दो कप करी है हमने चीनी यूज़, क्योंकि यहाँ पर हमारी कैरी खट्टी है तो उसके अकॉर्डिंग हमने यहाँ पर दो कप चीनी यूज़ की है। इसको अच्छे से हमें मिक्स कर लेना है और इसको हमें थोड़ा पका लेना है। अब इसमें ऐड कर देंगे हम आम का पल्प जो हमने पीस करके तैयार किया था। इसको भी हमें साथ में डाल करके अच्छे से दो से तीन बॉयल आने तक पका लेना है इस तरह से। और जो फेना होगा उसको हम निकाल देंगे, जिससे कि हमारी जो आइस्क्रीम बनेगी एकदम क्रिस्टल जैसी बन करके तैयार होगी। और ये देखिए, बॉयल होने पर इस तरह से लिक्विड तैयार हो जाएगा। इसको हमें दो बॉयल आने तक और पका लेना है अच्छे से। बॉयल अच्छे से आने लगा है। अब एक कटोरी में डालेंगे तीन चम्मच कॉर्नफ्लावर। यहाँ पर हमने छोटी चम्मच का यूज़ किया है। अब इसी से हम थोड़ा लिक्विड लेकर के इस तरह से इसका घोल बना लेंगे, जिससे कि कॉर्नफ्लावर के लम्स ना बने। अच्छे से इसको हम मिक्स कर लेंगे। ये देखिए, बढ़िया घोल बन करके हमारा तैयार हो गया है। अब फ्लेम को स्लो करके हमें धीरे धीरे करके इस तरह से घोल मिला लेना है और इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है। फ्लेम को यहाँ हमें स्लो रखना है अभी, जब तक कि ये अच्छे से मिक्स ना हो जाए। ये देखिए, कंटिन्यू इसी तरह से हम चलाते रहेंगे, जिससे बढ़िया से घोल मिक्स हो जाए। और आप इसका टेक्सचर देख सकते हैं और बढ़िया से तैयार हो गया है। अब इसमें हम मिलाएंगे एक चम्मच काला नमक और एक चम्मच मिला देंगे भुना जीरे का पाउडर। इससे टेस्ट बहुत अच्छा आता है। जो आइस्क्रीम हमारी बनती है एकदम चटकारे वाली आइस्क्रीम बन करके तैयार होगी। कच्ची कैरी की बहुत ही स्वादिष्ट आइस्क्रीम बनेगी। इसमें अच्छे से बॉयल आने लगा है। अब इसमें हम कलर के लिए मिला देंगे दो चुटकी ग्रीन फूड कलर। ये ऑप्शनल है, यदि आपको पसंद हो तो मिक्स करें, वरना स्किप कर सकते हैं। इससे सिर्फ लुक अच्छा आता है देखने में, टेस्ट वही रहता है। इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और एक से दो बॉयल आने तक और इसको हम पका लेंगे। और ये देखिए, बढ़िया से ये पक करके तैयार हो गया है। अब गैस के फ्लेम को हम ऑफ़ कर देंगे और इसको हमें ठंडा होने के लिए छोड़ देना है। तो ये करीब एक घंटे बाद ठंडा हो जाएगा और ठंडा होने के बाद आप इसका टेक्सचर देख सकते हैं, ये कितना गाढ़ा हो गया है।
अब लेंगे यहाँ पर मिक्सर जार और इस तरह से आधा लिक्विड डालेंगे और इसको मैं पल्स मोड पर दो राउंड चला लेना है इस तरह से। ये देखिए, इस तरह से हम चला करके लिक्विड तैयार कर लेंगे और इसका कलर आप देख सकते हैं एकदम चेंज हो गया है। इसी तरह से हम पूरा लिक्विड चला करके तैयार कर लेंगे। मिक्सर जार में चलाने से इसके अंदर एयर बबल्स आ जाएँगे, जिससे कि जब हमारी आइस्क्रीम जम करके तैयार होगी, एकदम सॉफ्ट होगी, बर्फ़ की तरह टाइट नहीं होगी। ये देखिए इस तरह से तैयार हो गया है। अब इस तरह से हम ले लेंगे मोल्ड और मोल्ड में हम अपनी आइस्क्रीम को फिल करते जाएँगे। यदि आपके पास मोल्ड ना हो तो आप पेपर कप में भी आइस्क्रीम को जमा करके तैयार कर सकते हैं। इस तरह से हम मोल्ड में तैयार कर लेंगे। बच्चों को ये देखने में अट्रैक्टिव लगेगी और खाने में बहुत ही टेस्टी लगेगी। और इस तरह से हम कैप लगा करके इसको आठ से दस घंटे के लिए डीप फ्रीजर में जमने के लिए रख देते हैं। अब इस तरह से हम पेपर कप ले लेंगे और कुछ आइस्क्रीम को हम पेपर कप में जमाएँगे। इस तरह से ये भी बाद में बहुत ही ईजीली निकल जाती है। अब इसके ऊपर हम लगाएँगे सिल्वर फॉइल। इसको हम रात में बना रहे हैं तो डायरेक्ट हम इसको फ्रीजर में रखेंगे। यदि आपके पास समय हो तो दो घंटे के बाद आप इसमें स्टिक लगा सकते हैं, पर हमारे पास समय नहीं है तो इस तरह से हमने सिल्वर फॉइल लगा करके स्टिक को डायरेक्ट लगा दिया है। यदि आपके पास समय हो तो सिल्वर फॉइल लगाने की ज़रूरत नहीं है, आप दो घंटे के बाद स्टिक को लगा सकते हैं। अब इसको हमें आठ से दस घंटे के लिए या फिर ओवरनाइट के लिए डीप फ्रीजर में जमने के लिए रख देना है। और ये देखिए, आइस्क्रीम को हमने ओवरनाइट के लिए डीप फ्रीजर में रखा था। अब इसको हम निकालेंगे तो इस तरह से एक बर्तन में पानी लेंगे और इस तरह से मोल्ड को रख देंगे। इसको हमें 30 से 40 सेकंड के लिए ही छोड़ना है इस तरह से। और इस तरह से हम निकाल करके आइस्क्रीम को डीमोल्ड कर लेंगे। बहुत ही आसानी से निकल जाती है। आप देख सकते हैं कितनी आसानी से इसको हमने निकाल लिया है। बहुत ही टेस्टी आइस्क्रीम बन करके तैयार हुई है। आप देख सकते हैं इसका कलर भी कितना अच्छा आया है। ये देखने में अट्रैक्टिव लग रही है, बच्चों को बहुत पसंद आएगी। कलर डालना इसमें ऑप्शनल है। यदि आप बच्चों के लिए बना रहे हो और बच्चों को आप कलर नहीं खिलाना चाहते हो तो आप इसमें कलर को स्किप कर सकते हैं। ये देखिए, टेस्ट में कोई अंतर नहीं आएगा, बहुत ही स्वादिष्ट बन करके तैयार होगी। एक आइस्क्रीम खाने से आपका मन बिल्कुल भी नहीं भरेगा, बहुत ही स्वादिष्ट बनी है ये आइस्क्रीम कच्ची कैरी की। कच्ची कैरी की आइस्क्रीम बना करके ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत पसंद आएगी। आपको हमारे कच्ची कैरी की आइस्क्रीम का वीडियो कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताइएगा। और प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अपना कीमती समय देने के लिए thank you.